Hello everyone, integration का एक बहुत useful application है area under the curve जिसे हमें chapter 8 में पढ़ना है तो चलिए discuss करते हैं कि क्या है area under the curve टॉपिक को अच्छी तरह से समझने के लिए हमें दो बातों को ध्यान में रखना होगा पहला कि हम जो ये method यूज करते हैं उसका basic concept क्या है और दूसरा कुछ fundamental curves हैं उन्हें अगर हम बनाना सीख लें तो ये topic या ये chapter पूरा बहुत आसान हो जाएगा तो चलिए शुरू करते हैं कि area under the curve क्या है मान लीजिए हमें एक curve दिया हुआ है ये एक curve है ये curve कहीं से तो शुरू होगा और कहीं पे तो खतम होगा तो मान लीजिए x is equal to a से x is equal to b इसकी limits है यानि कि ये curve x equal to a से शुरू होता है और x is equal to b पे खतम होता है सपोज आपको इस curve और x is is के बीच का area find करना ये जो part आपको दिख रहा है आपको ये area find करना है तो इसके लिए हम integration का एक concept यूज करते हैं integration का जो ये कहता है कि अगर आपको ये area निकालना है ये कोई standard circle या ellipse ऐसा कुछ नहीं है जिसके हमको area मालूम हो तो हम उसके लिए क्या करते हैं तो हम करते क्या है ये axis के पहला एक छोटा सा rectangle लेते हैं जिसकी width जो है वो deluxe हो जाएगी एक rectangle हम imagine करते हैं या एक rectangle लेते हैं इसका area निकालने के लिए हमने क्या किया कि y x के पहला अपतली से strip ली जो actually rectangle जैसी है जिसकी width है deluxe मान लेते हैं कि इसकी length जो है वो चुकि y के पहला है मान लेते हैं कि ये जो length है वो y है अब अगर हम इमाजन करें कि यह पूरा पार्ट इस तरह की कई सारी rectangular strip से मिलके बना है जिनकी width तो deluxe ही है लेकिन length थोड़ी बहुत जादा या कम हो सकती है यानि ये पार्ट जिसका हमने area निकालना है इसे हम equal width के कुछ rectangles का sum मान सकते हैं और अगर हमें इस पूरी का area चाहिए तो क्यों ना सारी rectangles का area निकाल के उन्हीं add कर दिया जाए तो हम अगर इस पूरे पार्ट का area निकालना चाहते हैं area of bounded reason निकालना चाहते हैं तो हम कह सकते हैं कि sum of area of all the rectangles तो sum का मतलब होता है summation तो length हमने लिए है y और इसकी breadth है del x तो यानि एक rectangle का area है y into del x तो ऐसे सारी rectangles का sum यानि के sigma y into del x अब हम लोग integration में वही काम करते हैं जो summation में होता है तो यानि इससे add करने के लिए हम इसका modify version यूज करें यानि अगर हम integration sign का use करें तो हम लोग सकते हैं y into लेकिन अब del x की जगे use करना होगा dx तो इस पूरे part का area integration of y dx होगा साथ में इस integral की limits होगी जहां से x शुरू हुआ है और जहां पे x खतम हुआ है तो हम लोग कह सकते हैं कि x is equal to a से x is equal to b area under the curve find करने के लिए ये जो method है दरसाल ये कहलाती है राइमन सम जिसमें हम किसी कर्व के अंदर का area निकालने के लिए उसे rectangles में n rectangles में बाठते हैं और सभी का area add करते हैं लेकिन इसका modified form integration है और रिडिमेट formula आपको इस पूरे chapter में बचों यूज करना है वो यह है कि area निकालने के लिए सिर्फ एक formula याद रखिएगा integration ydx value a से x value b है यानि कि आपको area निकालना है area निकालने के लिए सिर्फ एक formula यूज करना है कि integration of ydx और उस पूरे कर्व में x कहां से कहां तक शुरू हो रहा है यानि कि x की क्या limit है that you have to put अब सवाल यह उठता है कि यह y क्या है यह y वो कर्व है जो आपको शुरू में दिया था यानि जो आपको कर्व दिया हुआ था वो y is equal to fx है उस कर्व में जो y की value है वो आपको यहां रख देना है integration कर देना है x के respect में और limit रख देनी है a से b तक तो यह है वो formula या जो basic concept हम इस पूरे chapter में यूज करने वाले हैं कि area हम निकालेंगे कैसे अब इसके हम second method की बात करते हैं कि एक और method हम लोग use कर सकते हैं जैसे हमने यहां पर rectangle जो लिया था वो y के पहला लिया था अगर यह strip हम लोग axis के पहला लेते तो उस समय इसकी जो length हो जाती वो x हो जाती और इसकी bridge जो है वो del y हो जाती तो अब हम वही method यूज़ करते लेकिन area निकल जाता integration length into breath यानि की x into del y summation हो जाता सारी rectangles के area का एक rectangle का area क्या होता length into breath यानि x into del y होता और अगर हम इसे integration में convert करते हैं modify में तो इसका formula होता integration x dy और यहां पर चुगी हम y के respect में integration कर रहे हैं तो y के value कहां से कहां तक शुरू हुई है y के value कहां से कहां तक शुरू हुई है वो हमें लिखना होता है यानि अगर हम लोग excesses के parallel strip लेंगे तो एक तरीका है area under the curve find करने का कि integration y dx या फिर दूसरा रास्ता है कि हम integration कर ले x dy यानि आपको कुछ ऐसे समझना है कि जब भी आपको area under the curve निकालना है तो या तो उस curve से y की value को आप यहां रख दीजिए और x के respect में integration कर दीजिए या दूसरा रास्ता है area under the curve find करने का कि उस curve से x की value रख दीजिए और y के respect में integration कर दीजिए तो यह दो छोटे-छोटे simple से formula हैं जिससे इस chapter में हम लोग use करने वाले हैं और जिससे हम आसानी से area under the curve find कर लेंगे तो यह जो दो formula हैं जल्दी से note कर लीजिए तो basic concept discuss करने के बाद अब हम लोग आते हैं दूसरे point की और कि हमें area find करना है तो पहले diagram बनाना होगा जब भी हमें कोई question दिया होगा area निकालने का उसका diagram हमें खुद से ही बनाना होता है तो चलिए बात करते हैं कुछ basic concept की जिससे आप किसी भी question में diagram easily बना सके जब हम लोग area find करते हैं for example आपको circle का area for example आपको एक circle दिया है और उसका area find करना है तो हम लोग इस diagram में देख सकते हैं कि यह जो curve है वो चार उतरा फैला हुआ है एकदम एक जैसा है अगर हम लोग किसी भी तरीके से इस first quadrant का area निकाल लेते हैं तो इसका area अगर हम लोग find कर लेते हैं किसी तरीके से तो पूरा complete area जो circle का होगा वो होगा four times क्योंकि सब जगे एक जैसा है अगर इसका area निकाल लेते हैं और four से multiply कर देते हैं तो complete area आजाएगा है ना तो AOB का area multiplied by four is equals to complete area तो ये तब हो सका क्योंकि ये जो circle होता है circle का equation जो circle है वो circle x और y axis में एक जैसा होता है जिसे mathematically कहा जाता है symmetric अगर कोई curve x axis में उपर नीचे एक जैसा है या y axis में एक जैसा है तो उसे symmetry कहा जाता है symmetric curve कहा जाता है अब होगा क्या, हमें एक curve दिया होगा y is equal to fx और उस equation में, आपको check करना है, कि किसका square है अगर x का square है, तो वो y में symmetric होता है यनि y में एक जैसा है, होता है अगर y का square है, तो वो symmetric किसमे होगा, x में symmetric in x axis ये हमेशा आपको याद रखना है अगर x का square है तो y axis में symmetric है y का square है तो x axis में symmetric है और इसलिए चुकि जो circle होता है उसमें दोनों का square होता है इसलिए वो चारों तरफ एक जैसा होता है that is symmetric in x axis and y axis also ठीक है तो आपको ऐसे पता चलेगा कि symmetric curve किसमें है और symmetric होने से हम area easily find कर सकते एक पार्ट का area निकाले तो बाकी का area मिल जाता है पर्व बनाना माल लिजिए आपको पैराबोला दिया है y square is equal to 4 a x या y square is equal to x जादा तर हमें यह पैराबोला दिया होता है तो कई बार कई students कंफ्यूस हो जाते हैं कि exactly बनेगा कैसे तो तुरंत y square देके x square में दोनों तरफ symmetric वाला यह राइट पैराबोला बना ले ला अगर y square is equal to minus x है तो यह पैराबोला x square is equal to y वाला है यहां पे हम लोग देख सकते हैं कि यह x square है इसलिए यह किसमें symmetric होता है लेकिन डाउनवर्ड पैरा होला होगा यह इस तरह होते होगा तो डाइग्राम को आपको बनाना बहुत जरूरी है अब माल लीजिए कि हमने डाइग्राम तो बना ली और हमें यह एरिया निकालना है जो पैराबोला है वो एक line से bounded है और आपको यह जो एरिया है माल लो आपको यह पूरा एरिया जो है वो निकालना है ठीक है अब चुकि यह एक से उपर नीचे एक जसा है तो आपको यह अगर आप किसी तरीके से इस पार्ट का एरिया निकाल लेते हो और तो पूरा आ जाएगा क्योंकि एक सिमेट्रिक मतलब एक जसा हो ना तो वी इसमें इसका area निकाल की 4 से multiply कर देंगे, इस तरह से हम लोग पहला step होता है curve बनाना, अब हम लोग आते हैं, जब हम लोग curve बनाएंगे, डाइग्राम बनाएंगे तो इसमें हमें lines भी बनानी होती है, ठीक, तो lines जो है basically 3 types की होती है, 3 types की होती है lines, पहली होती है एक parallel line, यह ज सिर्फ X present होता या फिर Y तो यह lines पहला lines होती है, इनहें बनाने के लिए सिर्फ क्या करना है X ? 2 line है यह नहीं है, तो यह Y के parallel होगी, Y is equal to 3 lines कैसे होगी? इसमें कौन नहीं है? X नहीं है, तो यह Y X के पहला होगी, तो इस तरह से पहला lines बनती है, यह हमें जरूर जाना चाहिए कि हर एक question में almost हमें इस तरह के lines बनानी पड़ेंगे, अब दूसरे type के line होती है, वो passing through origin होती है, यह कैसे पता चलेगा, अगर line में कोई भी constant ना हो, जैसे कि X is equal to Y, कोई constant नहीं है, Y is equal to 2X, कोई constant नहीं है, X equal to 3Y, कोई constant नहीं है, यानि सीधे-सीधे अगर line के equation को 0-0 satisfy करता है, तो वो line origin से pass होगी, है ना, अब जैसे Y, तो कुछ lines आपको हमेशा के लिए आद होने चाहिए, यह Y equals 2X हो गई हमारी, Y is equal to 2X हो गई, Y is equal to 3X हो गई, इस तरह से यह lines बनती जाती है, तो Y equals to 2X, Y equals to 2X, Y equals to 3X, इस lines are basically passing through origin, तो यह कई बार question में आ जाती है, तो यह आपको पहचानना आना चाहिए, तो यह lines होगी, और तीसरे type के line है, वो तो आप सभी जानते होगे, वो जो दोनों x को काटती है, intercept form, अब line में, जैसे देखी, 3X plus 4Y is equal to 12, इस line में constant term है, तो यह कभी origin से पास नहीं हो सकती, तो इस line के लिए बहुत आसान है, x equal to 0 रग दो, तो Y की value मिल जाएगी, अगर x equal to 0 रग देंगे, यह जो line है, axis को काट रही है, 4 पे और Y axis को 3 पे काट रही है, तो इस तरह से यह line हम लोग बना सकते हैं, तो line बनाना बहुत आसान है, लेकिन कई बार, अगर concept clear ना हो तो हम लोग इसे में भी गलती कर देते हैं, तो I think curve tracing में आपको प्रोब्लम नहीं होगी, आप आराम से बना सकते हैं,